भोट कटुआ हो रहे हैं वो Pawan Singh.
कैसे कह रही बबीता जी की Pawan Singh नेता लायक नहीं है?
मोदी मतलब Pawan Singh नहीं, मोदी मतलब काराकाट। यादव और मुस्लिम वोट आप पांच लाख रुपया भी दीजिएगा वो आप उसको खरीद नहीं सकते, चाहे वो खेसारी लाल यादव आ जाए।
कि आयुष्मान भारत का कार्ड बनाया गया, हर जगह इलाज नहीं है, ये कार्ड ये ऐसे ही थमा दिया गया।
नल जल योजना हर घर पहुंची हुई है, ऐसा कहीं कुछ नहीं दिखा। मैं
नमस्कार, स्वागत है गंगा न्यूज में। आज हमारे साथ deshwa news की ब्रांड एम्बेसडर baita mishra जी है, जो कि एक धमाका कर दी है काराकाट। ये अपने ही चैनल से बताती है कि Pawan Singh नहीं जीतेंगे, पता नहीं ज्योति सिंह को भी छोड़ देंगे और भी कई तरह के ये आरोप लगा रही है। आइए बता रही है। स्वागत है सबसे पहले गंगा न्यूज में।
चैनल से जितने भी दर्शक मुझे देख रहे हैं उनको मेरा प्रणाम।
बबीता जी, आप काराकाट गई, वहां पे ग्राउंड रिपोर्टिंग की, क्या Pawan Singh को क्या लगता है कि वहां से जीत दर्ज करेंगे या नहीं?
देखिए, अगर जीत की बात करूं तो अभी वो त्रिकोणीय मुझे लग रहा है, वो त्रिकोणीय जा रहा है कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है।
जी। हम्म।
जहां तक मैं एकदम गांव जिसको कहते हैं ना, गांव में जाना, मैं हर गांव घूमी, एक भी गांव हमने नहीं छोड़ा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
मैं चार दिन काराकाट में थी और तब हमें पता चला कि वहाँ एम वाई का समीकरण बहुत ही मजबूत है और कहीं ना कहीं अगर किसी के बीच अगर टक्कर हो रही है तो वो राजा राम कुशवाहा, राजा राम कुशवाहा जीत सकते हैं।
हम्म। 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 ये कैसे कह सकते हैं? मोदी जी आए वहां देखिए, अमित शाह, जेपी नड्डा, मतलब पूरे भाजपा के कहा जाए तो बड़े पद पे जो है वो पहुंचे हैं और काफी मात्रा में भीड़ और ऐलान भी कर चुके हैं, तो क्या वो नहीं जीतेंगे?
नहीं, मैं बता देती हूँ आपको उसके पीछे का रीजन है।
हम्म। हम्म।
आप अगर आबादी देखें तो यादवों की आबादी तीन लाख के आसपास है वहाँ।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ, और अगर मुस्लिम की आबादी देखें तो मुस्लिम की आबादी डेढ़ लाख, तो साढ़े चार लाख यहाँ।
हम्म।
कुछ कुशवाहा वोट, चूंकि वो दो बार के वो विधायक है राजा राम कुशवाहा, तो कुशवाहा समाज का भी वोट आधा बट रहा है, कुशवाहा में जा रहा है, और वो माले के कैंडिडेट हैं और माले के कैंडिडेट को समर्थन कौन दे रहा है जानने की जरूरत है, लालू प्रसाद यादव, जो कि एम वाई समीकरण में फिट बैठते हैं और यादव वोट उनका है, मुस्लिम वोट उनका है, तो ये यादव और मुस्लिम वोट आप पांच लाख रुपया भी दीजिएगा वो आप उसको खरीद नहीं सकते, चाहे वो खेसारी लाल यादव आ जाए, क्योंकि मैं मेरी ग्राउंड रिपोर्टिंग में ही बात खुल के आ गई थी, फोटो हम वीडियो खिंचवा लेते हैं, लेकिन हम आरजेडी लवर हैं, हम सपोर्ट कर रहे हैं राजा राम कुशवाहा को।
हम्म। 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 हम्म।
जाहिर सी बात है, अगर कहीं वोट कट रहा है, वोट कटवा हो रहे हैं, वो Pawan Singh है।
ये कैसे कह सकते हैं? पूरे बड़े बड़े मतलब कलाकार भोजपुरी का कहिए तो अब पूरी टीम महिला विकास मंच से लेके आज सोशल मीडिया में जहां खोला जा रहा है, अभी देखिएगा तो खाली Pawan Singh जिंदाबाद, ज्योति सिंह लगातार प्रचार कर रही है, हर लोग से मिल रही है। अब देखिएगा तो इतनी गर्मी में 45 डिग्री का भी तापमान है, उसमें हर गली हर घर और हर हम देखे अभी एक वीडियो देख रहे थे कि खेत में जाके खेत में जो काम कर रही है महिला, उनसे वोट की अपील कर रही है, पर्चा बांट रही है, कैसे Pawan Singh नहीं जीतेंगे? ये हम्म
बिल्कुल बिल्कुल, जो एक पत्नी का फर्ज होता है वो ज्योति सिंह कर रही है, नो डाउट।
हम्म जी। हम्म
Pawan Singh से ज्यादा मेहनत पत्नी ज्योति सिंह कर रही है। आप देखिए पैदल चल रही है, आपने इतना पैदल चलते हुए खेत में घुसते हुए Pawan Singh को नहीं देखा होगा, सिर्फ वो हाथ टच करते हैं, वो शीशा से बाहर उठ के टाटा बाय बाय करते हैं, लेकिन अगर घर घर में घुस करके प्रणाम करती है, जो एक नेत्री यानी कि नेता का, का गुण है वो ज्योति सिंह में है, वो Pawan Singh में नहीं है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल
और मैं आपको बार बार बताती हूँ कि एक अभिनेता या अभिनेत्री वो अच्छा नेता और नेत्री नहीं हो सकती, वो अच्छा समाज सेवा कर ही नहीं सकता। आप पूछ लीजिए कैसे, लीजिए आप बात ले लीजिए गोविंदा की, गोविंदा भी सांसद बने और वो सदन में भी गए, फिर वो बैक हो गए।
कैसे? हम्म।
आप गौतम गंभीर की बात करें, वो खिलाड़ी, इसके इसके पीछे कुछ मायने हैं। वो दो दो धारे में बैठते हैं, एक तरफ उनका नजर होता है फिल्म पे, एक तरफ उनका नजर होता है नेता पे। तो अगर आप दो नाव की सवारी करेंगे तो वो नाव डूबेगी और वो अच्छा नेता नहीं बन। जमीन के नेता को चुनना चाहिए और जमीन का नेता वही है जो आपके बीच मरनी हरनी सराद में आ जाता हो, आपके हर कामों में वो वहां रहे, तभी वो आप वो नेता आपके क्षेत्र का विकास कर सकता है। ये एक आकलन है और ये सटीक बैठता। आप देखिए एक बात, यूक्रेन की मैं बात करूं, यूक्रेन की जो आज दशा है उसके पीछे का रीजन क्या है कि यूक्रेन में एक कलाकार राष्ट्रपति बना, जिसका नतीजा ये हो गया कि आज कलाकार के वजह से ही यूक्रेन का विध्वंस हो गया। अगर वहाँ के जमीनी नेता अगर वहाँ के राष्ट्रपति होते तो शायद यूक्रेन जितनी विकसित देश थी वो बहुत आगे रहती।
बिल्कुल। लेकिन कैसे कह रही है बबीता जी की Pawan Singh नेता लायक नहीं है?
हम ये अंजाम दी।
बताइए। अभी देखिएगा तो बड़े बड़े मंच से ऐलान करते हैं कि अगर हम सांसद यहाँ के बनेंगे तो अपना महीना नहीं लेंगे, फिल्म सिटी बनवा देंगे, यहाँ पे जितना वो फैक्ट्री उक्ट्री था डालमिया नगर में वो सब चालू करवा देंगे, यहाँ विकास का नदी बहवा। आप कैसे कह रही हैं कि नहीं Pawan Singh नेता लायक नहीं है?
अच्छा देखिए मेरी कोई जाति दुश्मनी नहीं है,
नहीं, आप तो साली हैं, ज्योति सिंह का बहन है, आप खुद बताती हैं।
वो अलग बात है।
हम्म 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 जी
मैं मेरी कोई जाति दुश्मनी नहीं है, एक रिश्ता है, एक दिल का रिश्ता है, मैं बस यही जानती हूँ। लेकिन एक एक मैं जो लॉजिक है, मैं वो लॉजिक पे ही बात करती हूँ। आप रही बात आ, आपने कहा कि सो वो सारे कि डालमिया नगर खुला देंगे, रेल वाला जो पाली ब्रिज है वो खुलवा देंगे, तो एक निर्दलीय सांसद को 35 करोड़ सालाना मिलता है, सॉरी 35 करोड़ पाँच साल में मिलता है।
हम्म हम्म
तो आप इससे जाहिर सी बात है कि 35 करोड़ डालमिया नगर के साफ सफाई में खर्चे हो जाएंगे।
हम्म। तो हो सकता है किसी पार्टी में भी जाके अपना मदद कर सकते हैं।
तो आप आगे क्या करेंगे? पार्टी ने तो निलंबित कर दिया, अब तो वो निर्दलीय ही है।
तो जीतेंगे तो फिर तो भाजपा के बताते हैं कि मोदी जी मेरे आदर्श हैं।
अगर अगर जीत ऐसी बात थी तो फिर भाजपा का पूरा कुमा कुंभवा आप देखिए भाई, भाजपा के जितने भी वरिष्ठ नेता है सारे के सारे कहाँ हैं?
हम्म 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 हम्म
काराकाट में है।
बिल्कुल।
और ऐसा नहीं है कि पहली बार है, 2014 में भी काराकाट प्रधानमंत्री जी का आगमन हुआ था, 2019 में भी प्रधानमंत्री जी का आगमन हुआ था। इस बार भी जाहिर सी बात है अगर वो उपेंद्र कुशवाहा एनडीए के खेमे में आते हैं तो उनके लिए वो वोट मांगेंगे और वो नहीं चाहेंगे कि उपेंद्र कुशवाहा जीते।
लेकिन लेकिन पवन
देखिए ये क्षेत्र, ये विधानसभा का चुनाव नहीं है, ये लोकसभा का चुनाव है। और यहाँ आप किसको चुन के भेजते हैं, आप किसको प्रधानमंत्री बनाते हैं? नरेंद्र मोदी को। तो एनडीए क्या देख रही है? एनडीए देख रही है हमें प्रधानमंत्री चुनना है। जनता देखेगी प्रधानमंत्री चुनना है, तो प्रधानमंत्री जब चुनने की बारी आएगी तो आपने देखा होगा कि वो डायरेक्ट कर रहे हैं कि आप हमें चुन के सदन में भेजेंगे, यानी कि प्रधानमंत्री को, मोदी को।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
मोदी मतलब काराकाट, मोदी मतलब Pawan Singh नहीं, मोदी मतलब काराकाट।
हम्म
अगर काराकाट का विकास करना है तो उनका खुद भी कहना है कि मोदी को जिता के भेजिए, हम काराकाट को बदल देंगे। ऑफ कोर्स बदला भी उन्होंने। आज रेल के अधिग्रहण है डालमिया नगर, और डालमिया नगर का स्क्रैप वगैरह साफ बिक चुका है, वहाँ पूरी साफ हो चुकी है। कुछ दिन में वहाँ जो काम है वो भी चालू भी हो रहा है।
लेकिन वहीं जनता बताती है कि उपेंद्र कुशवाहा ने कुछ काम ही नहीं किया है।
बिल्कुल।
आप देखी होंगी कई लोग आवाज उठा रहे हैं कि डालमिया नगर का जो फैक्ट्री था उनका मांग था रोड रास्ता ये सब विकास का कुछ काम नहीं होगा। सोशल मीडिया पे आप देखते होंगे, चाहे ग्राउंड रिपोर्टिंग पे भी आप गई तो ये चीज आप देखी होंगी कि विकास नहीं हुआ।
नहीं नहीं नहीं, विकास विकास के विकास को विकास की बात को मैं रोकूंगी।
फिर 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 ये बताइए। हम्म हम्म हम्म
अगर विकास नहीं होता तो आपको याद होता कि वो जो जगह है वहां पे ये लोगों का ही कहना था कि इतने इतने गड्ढे थे।
हम्म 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 हम्म
आज जो आप रोड पे चल रही हैं, रोड का विकास हुआ, हर गांव में रोड जो है वो एक जो नीतीश कुमार जी ने बनाया वो रोड सही में बहुत ही अच्छा है।
हम्म
और वहाँ हर घर जो हर नल जल योजना हर घर पहुंची हुई है, ऐसा कहीं कुछ नहीं दिखा।
हम्म हम्म हम्म,
मैं आ, मैं उन लोगों को भी कहना चाहूंगी कि जो भ्रम फैला रहे हैं वो ना फैलाएं, क्योंकि एक पत्रकार का काम है सही सच दिखाना। और मैं पत्रकार हूँ, मैंने वो चीज़ देखी, सड़कें, नाले और बिजली, पानी, ये चीज जो है वो आप, आप जा, आप खुद जाइए, आप वहाँ की रोड को देखिए और वहाँ के लोगों से पूछिए कि रोड कैसा था, तो आप वहाँ के रोड लोग ही बताएंगे कि रोड बहुत गड्ढे थे, बहुत खराब थे, प्रेग्नेंट महिलाओं को जाने में दिक्कत होती थी।
बिल्कुल। तो ये कौन लोग तो ये लोग बताते हैं बहुत। हम्म हम्म हम्म
अब वो सब कुछ ठीक हो गया। लेकिन एक छोटी सी उनकी यही ख्वाहिश है कि रोजगार, रोजगार पे बात आती है तो रोजगार का मुद्दा किसने दिया?
हम्म हम्म हम्म, कौन दिया?
तेजस्वी यादव ने।
हम्म
तेजस्वी यादव जी ने एक रोजगार का मुद्दा दे दिया। यही रोजगार पे बात होती है और किसी पे बात नहीं होती है।
हम्म
लोगों को अधिक उम्मीद होता है। लोगों का ये भी कहना है कि मुझे एक परिवार को, एक आदमी को पांच किलो अनाज मिलता है, आयुष्मान योजना मिलती है।
हम्म हम्म हम्म।
उसके बाद कहा जाए तो अगर अनाज मिल रही है तो उन लोगों का कहना है कि अब तो हमको किसी यहाँ नौकरी करने की जरूरत नहीं है। पहले हम दूसरे के यहाँ नौकरी करने जाते थे, पांच किलो अनाज मांगते थे तो हमारे बच्चों के साथ गलत होता था, अब वो चीज नहीं है। तो ये भी बात आती है।
ये बताइए बबीता जी कि पांच किलो अनाज से एक महीना एक इंसान खा सकता है। दूसरी बात,
छः छः हजार शायद किसान को भी मिलती है और ये हर किसान को छह हजार रुपया मिल रहा है।
हम्म। अच्छा, एक और हमेशा ये आवाज उठाते रहते हैं जो कि आयुष्मान भारत का कार्ड बनाया गया, हर जगह इलाज नहीं है, ये कार्ड ये ऐसे ही थमा दिया गया। आप कभी सर्च मारी है इस चीज को कि कहाँ कहाँ इलाज हो रहा है इस चीज को?
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
बहुत सारे फोन आते हैं हमारे कंप्लेन की आवाज उठाइए, तो क्या क्या सच्चाई होगा ये?
नहीं नहीं नहीं, जो लोग कहते हैं तो उस कार्ड में कोई प्रॉब्लम आ जाती है।
हम्म
लेकिन अगर आयुष्मान योजना वाली जो कार्ड की बात करें, मेरे सामने ही मैंने पांच लोगों को आयुष्मान कार्ड योजना का लाभ लेते हुए देखा है और वो वीडियो भी है मेरे पास में, आपको मैं दिखा।
हम्म। हम्म। तो मतलब मतलब कहाँ कहाँ पे हॉस्पिटल, मान लो एक जगह जिला में होगा, चाहे हम्म, हम्म।
सभी जगह आप कहीं भी जा सकते हैं, ये जानने की जरूरत है। आप अपने नजदीकी अस्पताल में जाएं, आपको सारी जानकारी वहां अवेलेबल हो जाएगी।
सरकारी मतलब अस्पताल में जाना होगा।
जी जी,
अगर हमारे दर्शक नहीं जानते उनके लिए क्या, कैसे पहुंचेंगे? जो आयुष्मान कार्ड बन गया, मोदी जी दे दिए हैं, लेकिन लोग बताते हैं ना कि उसका कहीं डॉक्टर के पास जाते हैं तो इलाज नहीं होता है।
बहुत सारे ब्रोकर लोग खड़े रहते हैं, वो देखते हैं कि इसके पास आयुष्मान कार्ड है, उसका वो खुद ही मिसयूज कर देते हैं और भोले भाले जो गरीब लोग होते हैं वो इसको इसका लाभ नहीं उठा पाते।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सबसे बड़ी बात है, जागरूक होने की बहुत जरूरत है।
हम्म।